हलो स्टूडेंट्स वेल्कम टू मैट्स वितूर दिस इस सोनिया जैन तो बेटा आज हम करेंगे शिक्षा निदेशाले रास्टी राजानी श्यत्र दिल्ली से आई हुई वक्षिट नमबर 13 क्लास 7 के स्टूडेंट के लिए सब्जेक्ट हमारा हिंदी है डेट है 10 निवेंबर तो बेटा 10 निवेंबर मंगलवार को यानि आज आज आपकी दू वक्षिट आई है एक तो मैट्स की और दूसरी हिंदी की मैट्स की वक्षिट मैंने अल्रेडी अप्ल सुनकर बोली और-और कटपुत्लियां कि हां बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए मगर करके आगे ये डेश्टर डल रहा है मतलब सोच में पड़ गए मगर पहली कटपुत्ली सोचने लगी ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी तो प्रसंग क्या है प्यारे बच इसमें उन्होंने एक कटपुत्ली की मनोदशा का चितरन किया है मतलब कि एक कटपुत्ली की मन की दशा का मनोदशा मतलब मन के दशा मन में क्या-क्या विचार उठते हैं ठीक है वो वे कहते हैं कि कटपुत्ली बंदे होने के कारण बहुत दुखी है और विद्रहो करती है कि पहली कटपुतली की बात सुनकर बाकी कटपुतली हम भी विद्रोह करने लगी और कहने लगी कि बहुत दिन हुए हमें अपनी मनमर्जी किये मतलब हम बहुत सहलिया हमने अपनी मनमर्जी का कोई काम क्योंकि कटपुतली को आपने देखा होगा जैसे अगर इस पिक्चर में भी देखो धागे से बंदी हुई है जैसा वो कटपुतली वाला करता है नाच नचाता है जिस हाथ को खीचेगा वहां करेगा उपर पैर को करेगा तो पैर उठाएंगी तो उसके इशारों पे नाचती है ठीक है तो वो कहती है बहुत दिन हुए हमें अपनी मन मरजी करे हुए ठीक है हम दूसरों के इशारों पे नाच कर ठक गए हैं यह सब सुनकर पहली कटपुतली सोचने लगी कि यह कैसी इच्छा मेरे मन में जगी पहली कटपुतली के मन में यह इच्छा जागी थी विद्रो हो जागा था कि मुझे अब दूसरों मन में कैसे इच्छा आ गई क्योंकि उसके उपर तो अन्य कट पुतलियों के जिम्मेदारी आ गई है तो मतलब उसे यह लगा कि पहले तो मैं ही इस तरसे आजाद होना चाहती थी तो दूसरी कट पुतलियों का नई हम भी होना चाहते हैं विद्रो करना तो जो पहली कट पु की बात सुनकर बाकी कट पुतलियों ने क्या कहा तो बिटा यहां पर हमें यह है कि पहली कट पुतलियों की बात सुनकर बाकी कट पुतलियों ने क्या कहा था क्या कहा था बाकी कट पुतलियों ने कि बहुत दिन हुए हमें अपनी मर्जी किये हुए तो यही बस हमने यही किशारे पर नाच नाच कर ठक गए हैं अगला प्रशन है पहली कटपुतली की बाद सुनकर दूसरी कटपुतली को क्या अच्छी लगी जो पहली कटपुतली थी उसकी बाद सुनकर दूसरी कटपुतली को क्यों अच्छी लगी थी वो बाद तो पहली कटपुतली की बाद द में लिखा है न कि वो भी अपने मुनमर्जी का काम करना चाहती थी, ठीक है वो दूसरों के शारे पर नाच नाच के ठक गई थी, तो ये चीज उनको वो चाह रहे थी, दूसरी कटपुतली की बात सुनकर पहली कटपुतली क्या सोचने लगी, जब उसने देखा कि दूसरी कटपुतली की बात सुनकर पहली कटपुतली सोचने लग जाती है कि अब दूसरी कटपुतली की जिम्मेदारी भी उसके उपर आ गई है, अगला प्रशन है, अगर आपको कटपुतली की तरह दूसरों के शारे पर नाचना पड़े तो आपको कैसा लगेगा, और क्यों, त हम स्वतंत्र जीना चाहते हैं, तथा अपनी मर्जी से काम करना चाहते हैं, अगला प्रशन है, क्या हम सभी टीवी, मोबाइल और इंटरनेट के हाथों के कटपुतली हैं, और हैं तो कैसे, तो इसका उतर बटा ये है, हाँ, हम टीवी, मोबाइल, इंटरनेट के हाथों के क बात करते हैं टीवी पे कोई विज्यापन आता है मान लीजे कोई साबून का विज्यापन अगर मैं कहूं या कोलगेट का या किसी भी पेस्ट का विज्यापन कहूं तो आप उसमें देखते हैं कि बहुत अच्छे से बहुत अच्छा साबून है बहुत अच्छे से गोरा हो तो हम क्या उसी को सच मानने लग जाते हैं, हम वही चीज बजार से खरीद के लाने लग जाते हैं, है ना, तो एक तरीके से हम जो वो दिखा रहे हैं, हम उसी को सच मान रहे हैं, है ना, तो हम उनके हाथों की एक कटपुतली बन गया, तो बैटा, यहाँ पे हमारी वक्षीट complete होती है अगर आपको मेरे वीडियो से अच्छे लगते हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना so that कि जब भी